तो आज हम खेलने वाले हैं Dragon Ball Legend गेम को काफी दिन बाद इस गेम को खेल रहे हैं और पिछला जब वीडियो बनाये थे आप सभी के तरफ से अच्छा सपोर्ट भी मिला था बिसिकली यह हमारा पहला एपिसोड है अगर आप सभी के तरफ से दूसरी पर अच्छा सपोर्ट मिला तो इस गेम को हम कंटिनू खेलना सुरू कर देंगे अब यह बजा आएगा ना बिडू और वैटल करने से पहले चैलेंजिस भी देखना पड़ेगा क्योंकि हमें सभी को क्लियर करना है और क्रिस्टल को भी लेना है था कि हम सुमन कर पाएं तो चलो आटो सिलेक्ट कर लेते हैं हमारे पास अच्छे अच्छे कैरेक्टर भी है जिसे आप धीरे धीरे जान पाओगे आसनी से हरा तो देंगे क्योंकि फ्रीजा का अभी फिलाल लेवल है 3000 और हमारा सभी जो कैरेक्टर है फुल लेवल 5000 के पास हैं तो पहले बैटल के लिए रेडी हो जाओ हम उतना अच्छा भी नहीं खेलते हैं इस गेम को लेकिन फिर भी कोसिस करेंगे आप सभी वो इंटेटेंड करा पाएं पता था ये तो स्टूरी पता है उसके बाद हमारा जो गोकु है पहली बार सूपर सेंड में ट्रांसफर हुआ था क्या सीन था यार बात चितने ही सुनना है सीधे हम चलते हैं बैटल के दरब लिमिट लेजेंड फ्रीजा या चैलेंजस को अच्छे से नहीं देखें कि कौन सा कैडिगरी का कैरेक्टर को यूज करना चाहिए कोई नहीं एक बात जब पूरे मैच को खेल लेंगे यानि बैटल कर लेंगे दूसरी बार जब एंट्री करेंगे उसमें सबी स्टार को हम कंप्लेट कर लेंगे लेकिन इस एपिसोड में नहीं करेंगे फ्रीजा तेरी ऐसी तो तैसे कर देंगे तो सूपर से नहीं लड़ पाया सूपर से गौट से कैसे लड़ेगा और मॉस्ट कंप्लेट पतम टाड़ा फ्रीजा पता था यही होगा पूरा कंप्लेट नहीं कर पाये कोई दिक्कत नहीं हम आफलाइन खेल के पूरा कंप्लेट करने की कोसिस करेंगे गोकु यहां मार खाते हुए चलो स्टोरी कंटिन्यू इसमें लैंड एंड अटेक रेट के साथ और दो रेट केरेक्टर हमिए उसकाना इस बैटल में तो कस्टमाइस करते हैं अपने पार्टी को अब से ही है फ्रीजा फुल गुस्से में गोकु भी गुस्से में प्रीजा कामया में हां लगता हुआ फ्रीजा का और इसके साथ फ्रीजा का दी एंड नहीं हुआ और भी ताकत बचा है उसमें लेकिन गोकु भी कहां हार मानने वाला है डिफीट अल एनिमेस डोज और मारते चलो चांस मत दो गोकु की जाए हो तीर तीन गोकु एक गिन्यू फोर्च वाला गोकु है जब ट्रांसपर हुआ था उसका बॉड़ी इससे डोज नहीं हां सीरियोस तो अविसली हो चुके हैं हम कुछ दिर और एक्टर स्विच करो राइजिंग रस रेड़ी है यूज करना चाहिए लॉज क्या और हम माड़ खाए नहीं गलत बात गलत बात मरना नहीं है चलो राइजिंग रस के साथ खतम करते है इसका टेल तो कट चुका है यार दो दो खामे आमेहा और इसके साथ कतम भी राइजिंग के ओ करते हुए प्लैनेट आल्मोस्ट डेस्ट्रॉई होने वाला है लेकिन उससे पहले गोकु तो निकल जाएगा और प्रीज़ा भी तो बच जाता है इसके बाद चलो नेक्स फाइट के लिए हम रेडी हो जाते हैं ग्रीन केरेक्टर यूज़ करना है ग्रीन में काफी अच्छे अच्छे केरेक्टर है जैसे की सूपर सेन, पोर, जीरिन, साथ, साथ, गुर्पू, गॉर्ड वर्शन, हैंड तो हैंड कॉमबाट लेकिन फ्रीजर जाने नहीं देगा मुझे पता था अब मजाए डान अब बेडू बहुत जल्दी खतम कर देंगे जीरिन को बलाते है सूपर पारफूल कैरेक्टर हमारे पास एक अच्छा वला मूव यूज करना चाहिए यार ये अच्छा नहीं था गोकु आजा राइजिंग रस रेडी है यूज करी लेते है ना भी करेंगे तो कोई लिक्कत नहीं लेकिन ऐसे खतम करने में मजा ही आजाता है जीरिन का स्टाइल त exclusivity कैंवегда राइजिंग रिजीं कोई, फिнििस खीं राइजिंग निए रीजा तो गच्छा रीजा का प्रेस्फ प्रेक है रीजा का बादने बाने बादने बादने हुए मैंद मैंने बादने बादने है बादने, प्रेभा यूटा। एक प्रौ prizes खतम बाइबाइ टाटा गुडबाइ गया ठीसी के साथ ये स्टोरी तो खतम हो चुका है लेकिन और भी बैटल करना है आखरी बैटल कर लेते हैं पहला एपिसोड है जादा लंबा नहीं कीचेंगे और इस गेम में बैटल के अलावा और क्या कर सकते हैं सबसे ज़्यादा तो मज़ा बैटल करने में है इसमें दो कैरेक्टर है बिजिट और फ्रेजा जीरी नाज है जल्गी से डॉज लगाता तीन मूव बेजिटा चुका है मैदान में पुराना वाला बेजिटा दोच किया वो भी जीरीन के सामने है और कंटिनूसली धोये जा रहा है रोक अभी तुझे दिखाता हूं कैसा लगा मेरा धोना कॉम्बो में ही ख़तम कर चुके हैं अब आएगा मज़ा जीरीन का स्पेसल मूव और फिनिस भी कर चुके हैं और इसके साथ आखरी फाइट भी हम खतम करते हुए उमेग काता हूं इस गेंपले वीडियो को देखके आप सब बहुती ज़्यदा एंजॉय किये होंगे अगर कहीं भी थोड़ा सब एंजॉय किये हो तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करना है और जल्दी से जल्दी कॉमेंट करके बताओ क्या ड्राइगन बॉल लेजेंड को कंटिनूसली खेलना चाहिए या फिर नहीं तो चले वाइर मिलते हैं एक्स एपिसोड में प्रेशन फाइन एपिसोड के साथ तब तक के लिए गड़ पाई